लोग ओफ तॉट्स के इस लेक्चर सिरीज में आज हम वोलेंटी नौन फिट इंजूरिया के कंप्लीट कॉंसेप्ट से दील करेंगे अपने अब तक के वीडियो में हमने तॉट के बेसिक मीनिंग को समझा इसेंशिल एलिमेंट्स देखा तॉट के स्कोप को देखा हमने इंजूरिया साइन डैमनम, डैमनम साइन इंजूरिया और उबी जस इबी रेमेडियम के कंप्लीट कॉंसेप्ट को डीटेल में कवर किया है प्रॉपर नोट्स और प्रॉपर केस लॉज केता है अगर आप वीडियो में नए हो तो आप उन वीडियो को देख सकते हैं इस वीडियो में हम वॉलिंटी नौन इंजूरिया इसे कवर करेंगे और हम कुछ केस लॉज भी देखेंगे नौर्मली लॉज ओफ तॉट्स में होता क्या है या तॉट क्या है हम जानते हैं अगर किसी एक परशन के आक्ट के वजह से दूसरे परशन के प्राइवेट लीगल राइट्स का वोलेशन होता है तो अगर किसी एक्ट या ओमेजन के वजह से दूसरे परशन के आप अगर किसी एक्ट या ओमेजन के वजह से प्राइवेट लीगल राइट्स का वोलेशन हो रहा है वोलेशन ओप प्राइवेट लीगल राइट्स तो इसने रॉंग कमिट किया है यह इसे हम तॉट पीजर कहेंगे और इसके इस एक्ट के वजह से इस ओमेजन के वजह से इस परशन के प्राइवेट लीगल राइट्स का वोलेशन हो रहा है तो ही इस प्लेंटिफ और इसे हम रॉंग सीकर कहेंगे तो यह कोर्ट में प्लें परेगा कॉंपन्शेशन के लिए तो अगर किसी परशन के एक्ट या ओमेजन के वजह से दूसरे परशन के प्राइवेट लीगल राइट्स का वोलेशन होता है तो इस परशन अन्डर लॉओ अफ तॉट्स इस हेल्ट लाइबल तो पेशन कोंपन्शेशन तू दी प्लेंटिफ लेकिन कुछ केसिस हैं जिन केसिस में तॉट फीजर या रॉंग्डूर को कुछ डिफेंसिस मिला हुआ है और उन्हें डिफेंसिस में से एक है वॉलेंटी नौन पिट इंजूरिया वॉलेंटी नौन पिट इंजूरिया यानि जो रॉंग्डूर है जो तॉट फीजर है वो वॉलेंटी नौन पिट इंजूरिया का डिफेंस ले सकता है और compensation पे करने से बच सकता है तो there are many differences available in law of tort which defendant may seek to exempt himself from paying compensation क्या क्या differences है तो पहला है voluntary non-fit injuria दूसरा पॉंट्रीडिटरी नेलिजिंस तीसरा एक्स्टर्पी कॉसा एक्स्टर्पी कॉसा नन् औरति था एक्स्टर्पीर था एक्स्टर्पी कॉस्टर्पी प्रिवेट देविर्फन प्रिवाटेश्टर्ष परिवेट भी देवाट्टर्थ यूड़के लिवेट प्रिवेट कर दीको देविगेट को धोर देविय। जिसे अपनाकर या जिसे प्रूफ करके dependent compensation pay करने से बच सकता है जिसे अपनाकर या जिसे प्रूफ करके अपने आने वाले वीडियो में कवर करेंगे एकदम दीटेल में आज इस वीडियो में हम वालेंटी नौन फिट इंजूरिया इसे कवर करेंगे एक बात क्लियर है कि वालेंटी नौन फिट इंजूरिया क्या है इस अदिफेंस अविलेबल इन लौ ओफ तॉट्स विच रॉंग्डूर और तॉट्पीजर में अप्लाई और तॉट्पीजर थोड़ा लंबा हो समझा है लेकिन मेरी ये कोशिश रहेगी कि मैं इस टॉट्पीक को एकदम दीटेल में विच हंडेट पर्सेंट आपको समझाओं ताकि दूसरे वीडियो आपको ना देखने कोई ठीक है देखो वॉलिंटी नौन पिट इंजूरिया इस वॉलिंटी न में वॉलिंटी से दूसा कंदम की वालंटी न Васए अपको प्रफार करो अपको भॉंच्छ से आप प्रक्रहमने से अपदली से अप मैंने अपनी प्रहल आपर सो छ्थ अगर एक परिशन अपना कंसेंट देता है किसी एक को करने के लिए ये जानते हुए कि इस एक के क्या क्या possible consequences हो सकते हैं तो एक परिशन जो किसी एक के consequences को जानता है फिर भी उसे करने के लिए अपना कंसेंट देता है क्या उसमें participate करता है उसमें उसकी भी भागिदारी रहती है तो अगर कुछ गलत होता है तो वो परशन compensation नहीं claim कर सकता है जैसे एक example Suppose he is Mr. A और ये है Mr. B they both are friends ये दोनों क्या है Mr. A is having a bike ठीक और इस bike का जो brake है brake fail है Mr. B इस बात को जानते है कि Mr. A का जो bike है उसका जो brake है वो fail है फिर भी Mr. A के साथ bike पर बैठते हैं और दोनों long drive पर with full speed निकल जाते हैं and because the brake was fail तो accident हो जाता है तो यहाँ पर Mr. B ये defense नहीं ले सकते है कि उन्हें एक compensation दिया दिया जाए क्योंकि Mr. B having the knowledge कि जो bike छा जो brake था वो fail तो he was knowing the consequences he was knowing the extent of risk in doing that particular work या in doing that particular act तो यही है वोलिंटी नौन फिट इन जूरिया चलिए तो एक परिशन जो किसी act के consequences को जानता है उस act के nature of risk को जानता है extent of risk को जानता है फिर भी उस act को करने के लिए अपना consent देता है तो वो compensation नहीं claim कर सकता है राइट दिशन वालिंटी नौन फिट इनूरिया तो तो अ बिलिंग परिशन knowing the risk involved in the act and having the knowledge of the risk cannot claim compensation. This maxim holds that a person who knowingly and voluntarily risks danger जो किसे act के consequences को जानता है उस act को करने में क्या-क्या danger हो सकता है. फिर भी वो consent देता है. तो वो damages recover नहीं कर सकता है from resulting injury. तो here, B cannot claim damages from A. इसे हम कहते हैं risk doctrine. Right. Now, what are the essentials of this maxim? Voluntary non-fit injuria. तो कहता है, Plentiff had knowledge of risk. Plentiff के पास knowledge of risk था. Plentiff with knowledge of risk has voluntarily agreed to suffer the harm. तो by even knowing the extent of risk involved in that particular act, he voluntarily gives consent to do that particular act. लेकिन कह रहा हैं, but only having knowledge of risk, अब, Voluntary non-fit injuria था, एक exception है, and that exception is known as Scienty non-fit injuria. Scienty non-fit injuria. Voluntary non-fit injuria is a difference. और Scienty non-fit injuria क्या है? It is an exception of Voluntary non-fit injuria. Scienty non-fit injuria कहता है, Man having knowledge of risk does not mean consent to the risk. क्योंकि केवल आपको risk का knowledge था, इसका मतलब ये नहीं है, कि आपका वहां पे consent भी था. इसे हम अपने next video में cover करेंगे. Right? Scienty non-fit injuria को हम अपने next lecture में cover करेंगे. समझो, जो basic difference है, Voluntary non-fit injuria में और Scienty non-fit injuria में. Voluntary non-fit injuria कहता है, Having knowledge of risk और voluntarily knowing the knowledge of risk या to a willing person, it is no wrong. लेकिन, Scienty non-fit injuria कहता है, कि क्योंकि आपको risk का knowledge था, इसका मतलब ये नहीं है, कि आपने consent दे दिया था. और ingredient, लेकिन, लेकिन, ऑूअनिह… लेकिन, लेकिन ये नहीं है, सभ़ने ये, से .... तर अन ये, इंजूरिया बर्डिन ओफ प्रूफ होगा वॉलिंटी नॉन फिट इंजूरिया में वह बेसिकली डिफेंडेंट के उपर होगा और डिफेंडेंट को यह प्रूफ करना होगा कि प्लेंटिफ जो रिस्क्स इन्वॉल्ट थे इस एक्ट को करने में यह विए नॉलेज ओफ रिस्क इन्वॉल्ट इन इस एक्ट और उसे एक्सेंट ओफ रिस्क भी मालूम था प्लेंटिफ अगर डिफेंडेंट वॉलिंटी नॉन फिट इन्जूरिया था डिफेंडेंज लेना चाहता है तो उसे यह प्रूफ करना होगा वह प्लेंटिफ अवे होग दॉलेके ट्थे सक्ष nooit और याइ इस क्षेंट फिर Україंज भी इन चाहता है . नव अब हम समझेंगे रस्क्यों केसे रस्क्यों केसे रस्क्यों केसे वॉलिंटी नौन फिट इंजूरिया का जो कॉंसेप्ट है वो रस्क्यों केसे में अप्लिकेबल नहीं होता है रस्क्यों केसे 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 पर्शन को रेस्क्यू करने से जुड़ा हुआ है, प्रोटेक्ट करने से जुड़ा हुआ है, किसी डेंजर से उन्हें बाहर निकालने से जुड़ा हुआ है, तो उस एक्ट पर वॉलेंटी नॉन फिट इंजूरिया का जो प्रिंसिपल है वो अप्लिकेबल नहीं होगा, और अगर प्लेंटीफ ने किसी पर्शन को रेस्क्यू करते समय, अगर उसे कोई लॉस हुआ है, कोई इंजरी हुआ है, उसके लिए वो कॉम्पन्शेशन ले सकता है, और डिफेंडेंट इस लाइबल टुपे कॉम्पन्शेशन, अब इसे हम एक एक्जाम्पल से समझते हैं, पायर, कॉट इन हाउस, किसी एक घर में आग लग जाता है, दू टू नेगलिजन्स औफ, दू टू नेगलिजन्स औफ, एके नेगलिजन्स के वज़ा से, तो एक घर में आग लग जाता है, एके नेगलिजन्स के वज़ा से, और इस हाउस में, बी वो ट्राप्ट, बी जो है, फस गया था, और ये बचाओ बचाओ चिला रहा था, ठीक है, ये देख करके, सी क्या करता है, सी एक पर्शन है, तो एके नेगलिजन्स के वज़ा से, इस घर में आग लगा, बी यहाँ पे फसा हुआ है, और सी ने ये देख कर, तुरंट बी को बचाने के लिए, बी को रस्क्यू करने क के लिए बचाने के लिए घर में चला जाता है, अब यहाँ पे सी ये जान रहा है, तो इस घर में पहुच जाता है, बी को बचाने के लिए, इन आडर तो रस्क्यू बी, उसी के पास लेकिन फिर भी ये इस घर में चला जाता है जिसके बज़ा से भी बच जाता है लेकिन सी को से बच बच जाता है अभी इंजरी इसे हो जाता है तो यहां पे छोकि ली फिर काॉट दूट नेगलेगें सी कि बचता है तो ई लीज बाई भी बचाता है है right no matter he was already knowing that it may cause several burns to him he was already knowing the risk involved in rescuing B ठीक है तो rescue cases में voluntary non-fit injuria का जो concept है वो applicable नहीं होता है अब बड़ा पेमस केस है हेंस वर्सिस हार्वूट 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 केस को रेफर्क नहीं करते हैं तो यह माइनसाफ ही बजाएगा ठीक है अब यहां पर क्या था इन ब्रीफ अगर हम इस केस को समझें तो दा सर्वेंट ओफ डिफेंडेंट डिफेंडेंट के सर्वेंट ने दो हॉर्स लाए थे पुलिस इस्टेशन के नजदीक में एक अस्टबल था वहां पे घोडों को रख दिया गया था अब अराउंड दी स्टबल बच्चे खेल रहे थे और उन्हीं बच्चों में से किसी एक बच्चे ने उन घोडों के उपर पत्थर फिक दिया पत्थर मार दिया जिससे जो में पुलिस इस्टेशन था पब्लिक ग्यादरिंग था तो पुलिस ओफिसर यह देखता है और उन घोडों को रोकने के लिए वो जाता है जिसके वज़ा से उसे इंजरी हो जाता है and therefore police man brought a case against the owner of the horses for damages port ने कहा कि जो defendant है is liable to pay compensation और defendant यहाँ पे voluntary non-fit injuria का defense नहीं ले सकता है यह नहीं कह सकता है कि police man already उन्हें यह पता था कि अगर वो घोडों को पकड़ने जाएंगे तो उन्हें injury हो सकता है तो इसका defense owner नहीं ले सकता है क्यों क्योंकि यह जो act था police man का it was associated with rescuing the public public को बचाने से जुड़ा हुआ ठीक है so this is all about today's lecture इस वीडियो में हमने voluntary non-fit injuria के complete concept से deal किया हमने कुछ examples देखें और end में हमने hence versus Harvard का case देखा तो अगर यह lecture आपको informative लगा हो दूसरे वीडियो से अगर हटके लगा हो तो आप please अपना support दिखाए वीडियो को like करिए और इन्हें जादे जादे share करिए अगर आप notes पाना चाहते हो या आपको कोई query रहता है कोई doubt रहता है तो आप मेरे से telegram channel पर connect हो सकते अभी के लिए मेरे telegram channel पर 18 members जुड़े हुए है knowledge grip नाम है telegram channel का तो thank you have a nice day कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो